रोली पॉश एलेक्ट्रिक स्कूटर, देश का इलेक्ट्रिक टू वीलर बजार काफी बड़ा हो गया है। यहां पर इलेक्ट्रिक स्कूटर की डिमांड में लगातार इजाफा हो रहा है। आपको बता दे की छोटी दूरी की यात्रा करने जैसे की घर की रोजमर्णा के काम के लिए इलेक्ट्रिक स्कूटर आज की समय जरूरत से बन गई है। इन्हीं ड्राइव करने का कॉस्ट भी दूसरे वाहन की तुलना में कमाता है और इनके मिंटे निल्स में भी जेब पर ज्यादा बोज नहीं पड़ता है। रोली पॉश कंपनी की यूनिक लूक वाली इ 500 रुपये की एक शोरूं कीमत पर कमपनी ने उतारा है। अगर आप भी एक नई इलेक्ट्रिक स्कूटर खरीदने पर विचार कर रहे हैं तो यहाँ पर इसके फीचर्स और स्पेसिफिकेशन के बारे में आप जान सकते हैं। इस इलेक्ट्रिक स्कूटर में कमपनी ने 1.8 किलो वाट शमता वाला बैटरी पैक लगाया है। जिसके साथ BLDC तक्नीक पर आधारिक 250 वाट का इलेक्ट्रिक मोटर दिया गया है। इसके चार्जिंग की बात करें तो कमपनी का दावा है कि 4-5 घंटे में इसका बैटरी पैक फुल चार्ज हो जाता है। वही एक बार रहतर ब्रेकिंग के लिए कॉंबी ब्रेकिंग सिस्टम के साथ फ्रंट वील में डिस्क प्रेक और रियर वील में ड्रम ब्रेक मिलता है। इसके साथ ही आरामदायक राइट के लिए इसके फ्रंट में हाइड्रॉलिक डिंपिंग सस्पेंशन और रियर में स्प्रेंग बेस जैसे आधुनिक फीचर्स के साथ बजार में आती है